नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। राष्ट्रीय युवा दिवस के अवसर पर स्वास्थ्य विभाग और टाटा स्टील फाउंडेशन की ओर से संत जेवियर्स वेलफेयर सेंटर में साथिया सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसमें उप विकास आयुक्त संदीप कुमार मीना, अनुमंडल पदाधिकारी Animesh Ranjan, civil surgeon doctor Sahir Paul, Tata steel foundation के public health head doctor Bhatnagar शामिल हुए। एक दिवसीय सम्मेलन में पूरे जिले से आए हुए तकरीबन 300 किशोर किशोरियों ने भाग लिया। समारोह को संबोधित करते हुए उप विकास आयुक्त ने कहा कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत संचालित राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य सुरक्षा कार्यक्रम की नीतियों को सुनिश्चित करने के लिए जिला स्तरीय साथिया सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया है। उन्होंने कहा कि किशोरावस्था में जीवन का भविष्य निर्धारित रहता है, क्योंकि इस दौर में उचित मार्गदर्शन और बेहतर आचरण का पालन करते हुए सर्वोच्चता को भी प्राप्त किया जा सकता है। गलत आचरण के कारण जीवन में निम्नता भी प्राप्त होती है। उन्होंने कहा कि किशोरावस्था में विशेष रूप से स्वास्थ्य के प्रति अज्ञानता कहीं न कहीं समाज के साथ-साथ देश को भी प्रभावित करता है। उन्होंने कहा कि यहाँ उपस्थित आप सभी राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य सुरक्षा के तहत निहित व्यवस्थाओं एवं जानकारी से सबों को अवगत करवाने के लिए उत्तरदायी है। ग्रामीण स्तर पर होने वाली बैठकों में प्राप्त हो रही समुदाय के स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में अपने वरिष्ठ पदाधिकारी को सूचित करें, ताकि जिला प्रशासन के द्वारा उन समस्याओं के निदान के लिए सार्थक प्रयास किया जा सके।
में बता दी है। ये कार्यक्रम जो है एनएचएम के तहत राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य जो कार्यक्रम चलाया जाता है, मैं इसकी निटी ग्रिटीज में नहीं जाके दो तीन बहुत किशोरों के लिए जो ये कार्यक्रम चलाया है, चूंकि किशोर वो अवस्था होती है जो न केवल फ्यूचर है बल्कि वो एज होती है जिसमें मेक और ब्रेक वाली सिचुएशन में होता है। यदि उसको सही राह दिख जाए तो वो देश का जेन्युइनली भविष्य हो सकता है, लेकिन यदि वो अपनी राह से भटक जाए तो वो बहुत गलत रास्ते पे जा सकता है, उससे फैमिली से लेके बहुत दिक्कतें हो सकती हैं। तो किशोरों के लिए जो कार्यक्रम चलाया जा रहा है, और ये ऐसा नहीं है कि सारी चीजें जो है, जितना इस प्रोग्राम के कंपोनेंट है वो कंपोनेंट इंटरलिंक्ड है कि फॉर एग्जांपल कोई बच्चा यदि स्कूल नहीं जा रहा है तो स्कूल स्कूल से यदि वो ड्रॉप आउट होता है तो एक चांस होता है कि उसकी जल्दी शादी हो। जल्दी शादी होगी तो उसी बेसिस पे ये भी चीज होगी कि प्रेगनेंसी के चांसेस जल्दी होते हैं। अब 18-19 में यदि उससे पहले शादी होती है और प्रेगनेंसी उस एज में यदि होती है तो चांसेस होते हैं कि बच्चे का वेट और कम होगा, बच्चा एनीमिक होगा, बच्चा एनीमिक होगा तो वो बीमारियों से ग्रसित रहेगा। कहीं।
बंगाली सेवा समिति द्वारा रविंद्र भवन में स्वामी विवेकानंद का जन्मोत्सव मनाया गया। बंगाली समाज के बुजुर्ग एवं युवाओं ने स्वामी जी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित किया। इस दिन को सेवा भावना के रूप में मनाने के क्रम में निशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें जरूरतमंद लोगों का जांच किया गया। चिकित्सक डॉक्टर सौम्य सेन गुप्ता के निर्देशन में चिकित्सक की टीम के द्वारा जांच किया गया। टीम ने blood pressure, sugar, uric acid के साथ साथ अन्य रोगों का भी इलाज किया। राष्ट्रीय युवा दिवस के अवसर पर समाज की एक बेटी इशिका चंद्र को चार्टर्ड अकाउंटेंट की परीक्षा पास किए जाने पर सम्मानित किया गया। जरूरतमंदों के बीच कंबल वितरण भी किया गया।
आज बंगाली सेवा समिति रविंद्र भवन chaibasa में हमारे युग पुरुष स्वामी विवेकानंद जी के युवा दिवस के उपलक्ष्य में शहर के ग्रामीण क्षेत्र के तमाम ऐसे मरीज जो डायबिटिक के पेशेंट हैं, जो किसी कारण से बहुत सारे ऊंचे खर्च के जो चेकअप होता वो नहीं करा पा रहे थे। हमारे डॉक्टर सेमन सेन गुप्ता जी जो डायबिटिक के जाने माने प्रसिद्ध शहर के चिकित्सक हैं, उनके और उनके टीम के द्वारा आज हम लोग बंगाली सेवा समिति के सौजन्य से एक डायबिटिक जांच शिविर लगाए रविंद्र भवन में। साथ ही साथ हमारे गर्व के विषय, हमारे शहर के एक बच्ची जो काफ़ी तकलीफ में रही, पढ़ाई की सुविधा बहुत चीज़ से जो मिलनी चाहिए वो नहीं मिलते हुए उन्होंने जो सीए की कंप्लीट की, चार्टर्ड अकाउंटेंट और आज उससे भी हम लोग सम्मानित करेंगे। हमारे गर्व के विषय है ऐसी बच्ची हमारे शहर की जो 480 अंक ला के शहर का नाम रोशन किया। साथ ही साथ ऐसे जो बुजुर्ग महिला हैं, पुरुष है, जो इस ठंड में थोड़ी सी उससे बचने के लिए हम लोग बंगाली सेवा समिति की ओर से कुछ कंबल वितरण का भी कार्यक्रम है। इन तमाम कार्यक्रम को लेके आज हम हमारे स्वामी विवेकानंद जी के जयंती जयंती के शुभ अवसर पर यह कार्यक्रम रखे बंगाली सेवा समिति की ओर से।
मांगीलाल रुंगटा प्लस टू विद्यालय में नशा मुक्त युवा समाज बनाने की दृष्टि से स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस यानी राष्ट्रीय युवा दिवस के मौके पर नशा मुक्ति अभियान का शुभारंभ छात्र छात्राओं द्वारा जागरूकता रैली निकालकर किया गया।
इसमें अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी मधुकर कुमार, विद्यालय की प्राचार्य शिल्पा गुप्ता और शिक्षक शिक्षिकाओं ने हिस्सा लिया। अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी ने स्वामी विवेकानंद के व्यक्तित्व पर प्रकाश डाला। इसके बाद हरी झंडी दिखाकर रैली को रवाना किया। अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी ने कहा कि स्वामी जी के द्वारा शिकागो धर्म सम्मेलन में दिया गया भाषण अद्भुत था। उनके जीवन से हमें प्रेरणा लेने की जरूरत है। प्राचार्य ने कहा कि किसी भी देश का वर्तमान एवं भविष्य युवाओं के व्यक्तित्व पर निर्भर करता है। युवा सपनों को आकार देने का अर्थ है संपूर्ण मानव जाति के उन्नत भविष्य का निर्माण। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य आज के युवा छात्रों तथा समाज के लोगों को नशे के खिलाफ लड़ने के लिए प्रेरित करना है। रोटरी क्लब के तत्वावधान में मांगीलाल रुंगटा उच्च विद्यालय के कक्षा 10 एवं 11 के 100 छात्र छात्राओं का संजीव नेत्रालय की टीम द्वारा नेत्र जांच किया गया। क्लब के अध्यक्ष हीना ठक्कर ने बताया कि जिन 25 छात्र छात्राओं में दृष्टि दोष पाया गया है, उनके अभिभावकों को सूचित कर उन्हें उचित इलाज की सलाह दी गई है। हीना ठक्कर एवं सुशील मुंद्रा द्वारा प्राचार्य शिल्पा गुप्ता एवं तकनीकी टीम के सदस्यों को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। प्रायोजक सुशील मुंद्रा ने छात्रों को संबोधित करते हुए कहा कि आंखों की नियमित रूप से जांच करवाना जरूरी है, ताकि कोई समस्या हो तो समय रहते उसका उपचार किया जा सके। कार की सर्विसिंग या फिर डेंटिंग पेंटिंग करानी है तो अब जमशेदपुर क्यों जाना, चाईबासा में भी होगा सारा काम, वह भी विश्वसनीयता के साथ। Junction point boss service centre में चार पहिया वाहन से जुड़ा सारा काम होता है, वह भी भरोसे के साथ। Accidental service, denting painting, servicing, wheel alignment, washing, pickup and drop facility, pollution certificate, car accessories, यह सुविधाएं एक ही स्थान पर उपलब्ध है। हमारा पता है चाईबासा टाटा मार्ग, टेकासाई, चाईबासा। आप खेल से जुड़ा सामान खरीदना चाहते हैं तो कहीं और जाने की क्या जरूरत है, अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन है ना। हम आपको हर आइटम जमशेदपुर से भी कम कीमत पर चाईबासा में उपलब्ध कराते हैं। क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए तो चिंता ही नहीं करनी है। चाईबासा शहर के सदर बाजार में एफएस टावर और जेएमपी चौक के पास दोनों ही जगहों पर संचालित होता है अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन। तो फिर सोचना क्या है, आइए अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन और अपना पैसा और समय दोनों बचाइए।
श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र से आए पूजित अक्षत का वितरण चाईबासा में निरंतर चल रहा है। पूजित अक्षत वितरण के कार्य में विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के नेतृत्व में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एवं अनुसांगिक इकाई के कार्यकर्ताओं द्वारा किया जा रहा है। राम भक्त कार्यकर्ता घर घर जाकर पूजित अक्षत के साथ राम मंदिर का चित्र एवं आमंत्रण पत्रक दे रहे हैं। आमंत्रण देते हुए परिवारों से आग्रह किया जा रहा है कि आगामी 22 जनवरी को सभी लोग उस दिन को दीपोत्सव के रूप में मनाएँ और भगवान श्री रामचंद्र की स्तुति करें, सामूहिक पूजन करें। यदि अपने मोहल्ले में मंदिर है तो मंदिर के साफ सफाई करते हुए सामूहिक आरती करने की तैयारी के लिए आग्रह किया। आज Sentola, Rungta colony, new colony Nimdi, Kalyanpur Gutusai में किया गया। शनिवार को पोस्ट ऑफिस चौक से सदर बाजार, शहीद पार्क चौक, पेट्रोल पंप चौक, बस स्टैंड चौक, जैन मार्केट चौक, काली मंदिर चौक होते हुए बाबा मंदिर तक अक्षत वितरण किया जाएगा। समापन में सामूहिक राम आरती किया जाएगा। जिला क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित आठवीं अशोक कुमार जैन जिला नॉकआउट क्रिकेट प्रतियोगिता के एक बड़े उलटफेर के अंतर्गत S R Rungta A division league की champion team young Jharkhand cricket club Chaibasa को एक तरफा मुकाबले में आठ विकेट से पराजित कर चक्रधरपुर के शाह स्पोर्ट्स क्रिकेट अकादमी ने प्री क्वार्टर फाइनल में प्रवेश किया। लगातार दो प्रतियोगिताओं में फाइनल मैच खेलने वाली यंग झारखंड क्रिकेट क्लब के लिए यह बड़ा सेटबैक है। बिरसा मुंडा क्रिकेट स्टेडियम मैदान पर खेले गए आज के मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए यंग झारखंड की पूरी टीम 28 ओवर में मात्र 106 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। जीत के लिए निर्धारित लक्ष्य को शाह स्पोर्ट्स अकादमी के बल्लेबाजों ने 17 ओवर एक गेंद में मात्र दो विकेट खोकर प्राप्त कर लिया। पद्मावती जैन सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में स्वामी विवेकानंद की जयंती मनाई गई। इस मौके पर विद्यालय प्रबंधन समिति के अध्यक्ष रामध्यान मिश्र, प्रधानाचार्य कृष्ण कुमार सिंह और प्रभारी प्रधानाचार्य अरविंद कुमार पांडे ने भारत माता और स्वामी विवेकानंद के चित्र पर पुष्प अर्पित किया। इस मौके पर विद्यालय के बच्चों द्वारा एकल गीत, कविता पाठ और प्रेरक प्रसंग के माध्यम से स्वामी विवेकानंद के जीवन का उल्लेख किया। बच्चों ने स्वामी विवेकानंद के बताए मार्ग पर चलने का संकल्प लिया। राम ध्यान मिश्र ने कहा कि स्वामी जी का संपूर्ण जीवन हम सबके लिए प्रेरणा स्रोत है। हमें उनसे अपने जीवन में विषम परिस्थितियों को सामान्य बनाए रखने की प्रेरणा लेनी चाहिए। नगर पालिका बांग्ला मध्य विद्यालय में राष्ट्रीय युवा दिवस के मौके पर स्वामी विवेकानंद की जयंती मनाई गई।
इस मौके पर विद्यार्थियों के लिए क्विज का आयोजन किया गया और अच्छा प्रदर्शन करने वाले विद्यार्थियों को पुरस्कृत किया गया। विद्यालय के प्रधानाध्यापक असीम कुमार सिंह और शिक्षक शिक्षिकाओं ने स्वामी विवेकानंद की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। इसके बाद बच्चों द्वारा बारी बारी से उनकी जीवनी पर आधारित कार्यक्रम प्रस्तुत किए गए। असीम कुमार सिंह ने कहा कि 12 जनवरी को पूरे देश में राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष का विषय उठो जागो और अपने अंदर मौजूद शक्ति को पहचानो रखा गया है। आप सोने और चांदी का आभूषण खरीदारी करना चाहते हैं तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, चले आइए श्याम ज्वेलर्स में। श्याम ज्वेलर्स में आपको सोने और चांदी के लेटेस्ट डिजाइन के आभूषण उचित मूल्य पर मिलेगा। श्याम ज्वेलर्स में सोने और चांदी के आभूषण की शुद्धता की शत प्रतिशत गारंटी है, तो फिर ज्यादा क्या सोचना है, आज ही आइए श्याम ज्वेलर्स। हमारा पता है सोनारपट्टी, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
रांची में आयोजित राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण कप फुटबॉल प्रतियोगिता के फाइनल में पश्चिमी सिंहभूम जिला की ओर से मझगांव प्रखंड की बालिका टीम उपविजेता रही। रांची की टीम ने शून्य के मुकाबले दो गोल से पश्चिमी सिंहभूम की टीम को पराजित कर दिया। उपविजेता पश्चिमी सिंहभूम की टीम को ट्रॉफी और दो लाख रुपए का चेक प्रदान किया गया है। इस प्रतियोगिता में पूरे राज्य की टीमों ने हिस्सा लिया, जिसमें पश्चिमी सिंहभूम की टीम उपविजेता रही।
अपर सत्र न्यायाधीश प्रथम की अदालत ने नाबालिग से दुष्कर्म के आरोपी को दोषी करार देते हुए पोक्सो एक्ट की धारा चार दो के तहत 21 वर्ष के कारावास और बीस हजार रुपए की जुर्माना एवं भारतीय दंड विधान की धारा 343 एवं 506 के तहत दो दो वर्ष की सजा सुनाई है। उड़ीसा के क्योंझर जिला के बड़बिल थाना क्षेत्र के उलीबुरु निवासी नंदकिशोर मुंडा के खिलाफ 8 फरवरी 2021 को जेटिया थाना में मामला दर्ज किया गया था। स्वामी विवेकानंद जयंती और मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में झारखंड केंद्रीय कालिंदी समिति जमशेदपुर की ओर से पश्चिमी सिंहभूम जिला के केसना, बाईमिता, कुंडियाधर गाँव में ग्रामीणों के बीच लुंगी, गंजी, साड़ी और बच्चों के बीच पुस्तक, पुस्तिका और पेंसिल का वितरण किया गया। संत विवेका इंग्लिश मीडियम स्कूल में स्वामी विवेकानंद की जयंती हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। प्राचार्य राम अवतार अग्रवाल ने स्वामी विवेकानंद की जीवनी पर प्रकाश डालते हुए कहा कि हम सभी को उनके बताए मार्ग पर चलने की आवश्यकता है, यही उनके प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी। कार्यक्रम के मौके पर विद्यार्थियों के बीच पुरस्कार वितरण भी किया गया। श्री गुरु गोविंद सिंह का प्रकाश उत्सव 17 जनवरी को मनाया जाना है। इसको लेकर श्री गुरु सिंह सभा, स्त्री सत्संग सभा और युवा खालसा की ओर से शहर में प्रभात फेरी निकाली गई। शहर के विभिन्न क्षेत्रों का भ्रमण कर प्रभात फेरी वापस गुरुद्वारा पहुँची, जहाँ अरदास किया गया और प्रसाद का वितरण किया गया। कोल्हान भूमि बचाओ समिति के अध्यक्ष विनोद कुमार सवैया को आदिवासी हो समाज महासभा का जिला अध्यक्ष बनाया गया है। इस संबंध में महासभा के केंद्रीय महासचिव सोमा कोड़ा ने अधिसूचना भी जारी कर दी है। सोमा कोड़ा ने बताया कि आदिवासी हो समाज के हित में विनोद कुमार सवैया की सक्रियता को देखते हुए उनको यह पद दिया गया है। विनोद कुमार सवैया को 15 दिनों के अंदर जिला समिति का विस्तार कर महासभा की केंद्रीय कमेटी को सूचित करने का निर्देश दिया गया है। इधर सवैया ने जिला अध्यक्ष बनने पर खुशी जताई है और महासभा की उम्मीदों पर खरा उतरने की बात कही है। कोल्हान भूमि बचाओ समिति के अध्यक्ष विनोद कुमार सवैया के नेतृत्व में शुक्रवार को टुंगरी स्थित निवटिया फैक्ट्री की चार दीवारी के बाहर की रैती जमीन से अवैध कब्जा हटाया गया। इस जमीन पर निवटिया फैक्ट्री प्रबंधन ने मिट्टी पत्थर गिराकर कब्जा जमाया हुआ था। आज इसे एक जेसीबी एवं पाँच ट्रैक्टर लगाकर हटाया गया और उस पर रैयत एवं मालिक डिबर देवगम ने वापस कब्जा जमा लिया। इस पर किसी ने आपत्ति नहीं की। इस दौरान विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए मुफस्सिल थाना की पुलिस भी मौजूद थी।
डिबर देवगम ने बताया कि उनकी एक एकड़ चवालीस डिसमिल जमीन में से बहत्तर डिसमिल जमीन फैक्ट्री की चार दीवारी के बाहर है, जबकि शेष जमीन फैक्ट्री के अंदर है। बाहर की जमीन पर आज पत्थर मिट्टी हटाकर मैंने उसे वापस ले लिया। आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ, तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।